Welcome to movies in your hand. आज मैं आपको दिखाऊंगा एक dark fantasy film the brand new testament. इस दुनिया में भगवान एक अधेड़ उम्र का आदमी है जो ब्रसेल्स शहर के अंदर रहता है। समय की शुरुआत में उसे काफी बोरियत हो रही थी, इसलिए उसने इस दुनिया को बनाकर अपनी बोरियत को खत्म करने का फैसला किया। फिर उसने अजीब जीव बनाकर खाली जगहों को भरने की कोशिश की, लेकिन भगवान किसी भी रचना से संतुष्ट नहीं थे क्योंकि वे खुद से बहुत अलग थे। इस वजह से वो दुनिया का पहला आदमी एडम को बनाता है जो उसकी अपनी छवि पर आधारित था, और इस परिणाम से देवता बहुत प्रसन्न हुए। वो आदमी शहर के अंदर बिना किसी उद्देश्य के घूम रहा है। तभी वह ईव नाम की एक लड़की से मिला जिससे उसे तुरंत प्यार हो गया। उन्होंने तुरंत सोने से पहले कुछ व्यायाम करने का फैसला किया, लेकिन पहली बार में ही चीजों को ठीक करना आसान नहीं था। हालांकि वे इस काम में सफल हुए। परिणामस्वरूप उनके बच्चे पैदा हुए जिन्होंने पूरी दुनिया को आबाद कर दिया। देवता भी अपनी बेटी ईए के साथ अपनी पत्नी देवी के साथ रहते हैं, जिस पर वह हर समय हावी रहता है क्योंकि वह कभी भी बात नहीं करती है। अपने बच्चों के विपरीत जो महान चमत्कार करने में सक्षम हैं, भगवान कुछ भी विशेष करने में असमर्थ हैं, और वह अपने कंप्यूटर कक्ष में जाकर मनुष्यों को दुखी करके इस अप्रसन्नता को व्यक्त करते हैं। ऐसा वो दुनिया में अनावश्यक आपदाएं पैदा करके और हास्यास्पद नियम बनाकर करता है, जो ये सुनिश्चित करता है कि हर एक इंसान पीड़ित होगा ताकि उसका मनोरंजन किया जा सके। बाद में ई ए नोटिस करती है कि उसके पिता के कमरे का दरवाजा खुला है और जिज्ञासा के कारण अंदर जाती है। वो वहां पर सूचनाओं के भंडार को देखती है। तभी उसकी नजर वहां रखे कंप्यूटर पर पड़ती है। लड़की मशीन के अंदर की फाइलों को देखती है और अंतहीन आपदाओं से भयभीत हो जाती है जो उसके पिता निर्दोष लोगों पर पैदा कर रहे हैं। ई अगले दिन अपनी मां को अपने पिता द्वारा इंसानों को सताने के बारे में बताती है। ये भगवान को बहुत गुस्सा दिलाता है, जिससे वो अपनी बेटी का पीछा करता है। अंततः लड़की पर कुछ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने के लिए मजबूर होता है। सजा भुगतने के बाद ई ए ने अपने पिता से बदला लेने की कसम खाई। जिस तरह उन्होंने दूसरों को दुख दिया है, उसी तरह वह भी उन्हें दुख देना चाहती है। वो मदद मांगने अपने भाई जीसस के पास जाती है। जीसस उसे बताता है कि उसे इंसानी दुनिया में जाकर इंसानों के बीच रहकर उनकी फीलिंग्स को ठीक से समझने की जरूरत है ताकि वो एक नया टेस्टामेंट लिख सके। जीसस आगे बताता है कि वो वॉशर के अंदर जाकर घर से भाग सकती है। वो जाने का तय करती है। वो अपने पिता के पास से रूम की चाबी चुराती है और अलमारियों की ओर जाती है। फाइलों से छह लोगों को चुनती है। वो कंप्यूटर चलाती है और सभी मनुष्यों को उनकी मौत की तारीख भेजना शुरू कर देती है, जिससे अरबों लोगों को संदेश प्राप्त होते हैं, जिनमें से कुछ को उनकी मृत्यु से ठीक पहले संदेश प्राप्त होता है। इससे पूरी दुनिया सदमे में है और लोग सहमे हुए हैं। कुछ ही समय बाद वॉशर में प्रवेश करने से पहले ये अपने पिता के कंप्यूटर के अंदर एक वायरस डालती है ताकि वो इस जगह से बचकर भाग सके। लड़की एक बड़ी सुरंग में प्रवेश करती है और मानव दुनिया की ओर बढ़ना शुरू कर देती है। अपनी मृत्यु के समय को जानने के बाद कई लोगों ने अपनी सामान्य दिनचर्या बंद कर दी और वह करना शुरू कर दिया जिसे करना वे पसंद करते हैं, जबकि अन्य अपने स्वयं के जीवन को बचाने के लिए सख्त कोशिश करते हैं, लेकिन बुरी तरह असफल हो जाते हैं। बहुत जल्द भगवान को पता चल जाता है कि क्या हो रहा है, क्योंकि वो समाचारों में अराजकता देखता है और देखता है कि उसकी चाबियां चोरी हो गई हैं, जिससे वो अपने कंप्यूटर कक्ष की ओर दौड़ता है। भगवान स्थिति को ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कंप्यूटर काम नहीं कर रहा। उन्हें माउस से अपनी बेटी की स्मेल आती है और वे समझ जाते हैं कि इसके पीछे उसी का हाथ है। वे तुरंत वॉशिंग मशीन की तरफ भागते हैं और सुरंग के जरिए इंसानी दुनिया में जाने लगते हैं, लेकिन पेट निकला होने के कारण उन्हें सुरंग में आगे बढ़ने में काफी तकलीफ हो रही थी। दूसरी तरफ ई मानव दुनिया में प्रवेश करती है। वो कचरे के डिब्बे के अंदर खाने के लिए कुछ खोजने की कोशिश करती है। इससे वो तुरंत बीमार हो जाती है, लेकिन वो विक्टर नामक एक बेघर आदमी का ध्यान आकर्षित करने में सक्षम थी और उसे अपनी नई किताब लिखने में मदद करने के लिए मनाने में सफल रही। बूढ़ा आदमी उसे अपनी पीठ पर उठाकर ले जाता है और वह सो जाती है, क्योंकि उसके साथ काफी सेफ महसूस करती है, जो कि उसने कभी भी अपने पिता के साथ नहीं किया था। वे अब उस शहर में जाते हैं जहां लड़की का पहला प्रेषित स्थित होता है और वह व्यक्ति ऑरेली नाम की एक खूबसूरत महिला होती है। इसके बावजूद भी महिला लंबे समय से खुश नहीं है, क्योंकि उसके बिल्डिंग के सभी पुरुष उसके बेडरूम में जाना चाहते हैं। महिलाएं और भी बदतर हैं, क्योंकि वे उसे लगातार जलन और घिनौनी नजरों से देखती है, क्योंकि उन्हें लगता है कि वह उनके जीवन में दुखों के लिए जिम्मेदार है। वे जो नहीं समझते हैं वो ये है कि ऑरेली भी एक पीड़ित है, क्योंकि उसने एक दुर्घटना में अपना हाथ खो दिया था जब वो एक छोटी लड़की थी। उसके पास एक कृत्रिम अंग के अलावा कुछ नहीं बचा था। ई एक मेट्रो स्टेशन में उससे मिलती है और जानना चाहती है कि वो अपने जीवन में दुख के बावजूद क्यों जीती रही। ऑरेली का जवाब है कि जीवन एक स्केटिंग रिंक की तरह है, जहां बहुत से लोग नीचे गिरते हैं ताकि वे सीख सके कि खुद को कैसे उठाना है। महिला ये सोचकर रोती है कि इस धरती पर उसके पास कितना कम समय होगा। तभी ये उसके आंसुओं को एक छोटे कंटेनर में इकट्ठा करती है और उसे जल्द ही एक चमत्कार दिखाने का वादा करती है। उस रात बाद में ऑरेली को एक विजन आता है जिसमें वह रसोई की ओर चलती है और खाने की मेज पर कुछ जानी पहचानी चीज नोटिस करती है। वो उस हाथ को देखती है जिसे उसने खो दिया था। वो इस तरह नाच रहा था जैसे कि वो स्केटिंग रिंग पर हो। रोते हुए महिला अपने शरीर को गले लगा लेती है और अंत में खुद को वैसे ही स्वीकार कर लेती है जैसे वो अभी है। अगले दिन ई अपने दूसरे प्रेषित के पास जाती है, जहां पता चलता है कि वो आदमी अब घर पर नहीं रहता। उसका नाम जीन क्लाउड है और वो लंबे समय से पार्क में सो रहा है। जब वो बहुत छोटा था तो वह एक निडर साहसी बनना चाहता था, लेकिन उसने जल्दी ही अपने सपनों को छोड़ दिया और पैसा कमाने में जुटा रहा। इससे पहले कि आदमी कुछ समझे, वह पहले ही बूढ़ा हो चुका है। इसके साथ ही उसने अभी तक शादी भी नहीं की है, जिस वजह से उसका कोई परिवार नहीं है। एक दिन पार्क में टहलते समय जीन को एक संदेश मिलता है और उसे पता चलता है कि उसके पास जीने के लिए केवल एक वर्ष से भी कम समय बचा है, जिसके कारण वह आदमी गुस्से में अपना ब्रीफकेस फेंक देता है। उसने उस पल में फैसला किया कि वो अपने जीवन का एक सेकंड भी पैसे कमाने में खर्च नहीं करेगा, जिसके बाद वो पार्क में बैठना शुरू कर देता है। जीन्स ने वह काम करना शुरू कर दिया जिसमें उसे मजा आता था, जैसे अपने आसपास की चीजों की सादगी को देखना और पार्क में पक्षियों को दाना डालना। ई उस बूढ़े आदमी के पास आती है और सवाल करती है कि उसने इतने लंबे समय तक एक ही जगह पर बैठने का फैसला क्यों किया। तभी आदमी को पता चलता है कि उसने इस सवाल के बारे में कभी नहीं सोचा था। जीन आश्चर्य करता है कि पक्षी ऐसा ही क्यों करते हैं जब वह आसानी से उड़ सकता है, और पंछी अपने पंखों को फड़फड़ा कर जवाब देता है कि यह आकाश को छूने जैसा है। वह अपने नए दोस्त का पीछा करता है क्योंकि आदमी आखिरकार अपने जीवन का एडवेंचर शुरू कर दिया है। उसी समय भगवान आखिरकार मानव दुनिया में प्रवेश करता है, लेकिन वह जल्द ही महसूस करता है कि इंसानों की दुनिया में कुछ भी उसकी योजना के अनुसार नहीं होता है और वह अपने द्वारा बनाए गए भयानक नियमों का शिकार हो जाता है। तभी स्थानीय गैंगस्टर उसे कचरे के डिब्बे से खाने के लिए पीटते हैं। भगवान को जल्दी से अस्पताल लाया जाता है और उसके घावों का इलाज करने के लिए डॉक्टर को धन्यवाद देने के बजाय वह डॉक्टर को नीचे धकेलता है और गुस्से में बाहर निकल जाता है। वो सोचता है कि वो सर्वशक्तिमान है और एक छोटे बच्चे से भोजन लेने की कोशिश करता है, लेकिन उसे तुरंत ही सजा मिल जाती है क्योंकि बच्चे की मां उसकी अच्छे से पिटाई करती है। दूसरी तरफ ई अपने लिस्ट के तीसरे व्यक्ति को भी ढूंढ लेती है जो मार्क के नाम से जाना जाता है। जब वो छोटा लड़का था तो उसे एक गहरा अनुभव हुआ था जिसने हमेशा के लिए उसका जीवन बदल दिया। समुद्र तट पर खेलते समय उसने दूर से एक सुंदर युवा लड़की को देखा और तुरंत मंत्रमुग्ध हो गया। हालांकि लड़की ने उसे तिरस्कार की भावना से देखा जिसने उसकी मनोदशा को बहुत प्रभावित किया। उस दिन के बाद से उसका कॉन्फिडेंस काफी लूज हो गया, जिसकी वजह से वो अब विपरीत लिंग से मिलने और बात करने में असहज महसूस करने लगा। उसने सर्च करने की कोशिश की कि महिलाओं को ऑनलाइन कैसे पटाया जाए, लेकिन जल्दी ही उसे पता चलता है कि सभी सलाहें बकवास है और असल जीवन में वे काम नहीं करती। ये जानने के बाद कि उसके पास जीने के लिए केवल तिरासी दिन थे, उस आदमी ने फैसला किया अपना सारा पैसा रेड लाइट एरिया में उड़ाएगा। वह अपने साथ सोने के लिए अजनबियों को भुगतान करना शुरू कर देता है, चाहे भले ही वो तीस सेकंड से अधिक समय तक न टिक सके। जब ये पूछती है कि क्या उसे लगता है कि उसे सच्ची खुशी मिल गई है, तो आदमी बताता है कि उसे अभी भी एक खालीपन का एहसास होता है और ऐसा लगता है कि जैसे कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज गायब है। छोटी लड़की उसे जल्द ही एक चमत्कार दिखाने का वादा करती है और उसे सलाह देती है कि वह वॉइस ओवर का काम करे। मार्क अब एडल्ट फिल्मों में वॉइस डबिंग का काम शुरू कर देता है, जहां पर उसे एक महिला मिलती है जिसके ख्याल उससे मिलते हैं। उनकी बातचीत के दौरान मार्क को पता चलता है कि वह वास्तव में वही लड़की है जिसे उसने तब देखा था जब वो बहुत छोटा था, और वे तुरंत एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। रात में मार्क ने महिला को अपने बेडरूम में ले जाने का फैसला किया, लेकिन उसने तुरंत कोई आक्रामक आलिंगन नहीं किया क्योंकि पहली बार वह वास्तव में प्यार में है। इस बीच भगवान ने विडंबना से एक चर्च में आश्चर्य किया है, जहां वह उन लोगों से शरण लेने की कोशिश करता है जो उसकी पूजा करते हैं। वो स्वयंसेवकों से कुछ खाने के लिए लेने की कोशिश करता है, लेकिन लाइन लगाने के बजाय वह सीधा आगे जाने का फैसला करता है जिससे वो एक बार फिर से पीटा जाता है। सौभाग्य से वो एक फादर द्वारा बचा लिया गया है जो दया भाव दिखाते हुए उसे बदलने की कोशिश करता है, लेकिन भगवान ने खुलासा किया कि वो जन्म से ही आदमी के दुख के लिए जिम्मेदार था। भगवान उस व्यक्ति का मजाक उड़ाता है जिसकी वजह से चर्च का फादर भी उसे पीटता है। दूसरी तरफ ई अपने चौथे प्रेरित के पास आ गई है जिसका नाम फ्रैंकोइस है, और उसने ये जानने के बाद लोगों को मारना शुरू कर दिया कि उसके पास अब काफी कम समय है। वो हमेशा से जानता था कि उसके अंदर एक हत्यारा है, क्योंकि उसे मरने वालों के प्रति कभी भी सहानुभूति महसूस नहीं होती। ई आदमी के पास जाती है और उसे अपनी बंदूक में डालने के लिए एक गोली देती है और उसे उस महिला को निशाना बनाने के लिए कहती है जो ऑरली है। फ्रैंकोइस ट्रिगर दबाता है, लेकिन गोली उसके कृत्रिम हाथ पर लगती है जिससे उसको कुछ भी नहीं होता। फ्रैंकोइस आश्चर्यचकित हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि यह एक चमत्कार है। वो तुरंत महिला का पीछा करना शुरू कर देता है। अंततः उसके अपार्टमेंट की इमारत में जा रहा है क्योंकि वह स्पष्ट रूप से अपने लक्ष्य को मारने में विफल होने के बाद उसके प्यार में है। हालांकि उसको अपनी भावनाओं को स्वीकार करने में कठिनाई होती है, इसलिए वो दर्पण को टुकड़ों में तोड़ता है। वो ये स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि वो अब हत्यारा नहीं है। वो उसे अनदेखा करने की कोशिश करता है, लेकिन अंततः उस महिला को कबूल करने का फैसला करता है जिससे वो प्यार करता है। वो फूलों का गुलदस्ता लेकर लिफ्ट में आता है और उसके लिए अपनी सारी भावनाओं को प्रकट करता है। औरली आदमी की ईमानदारी से चौंक जाती है और उससे गुलदस्ता लेकर तुरंत लिफ्ट से बाहर चली जाती है। अपने कबूलनामे से संतुष्ट होकर फ्रैंकोइस आखिरकार खुद को स्वीकार करने में सक्षम है कि वो वास्तव में कौन है। बहुत जल्द ई अपने पांचवें प्रेरित को खोजने में सक्षम हो जाती है जो मार्टिन के नाम की एक मध्यम आयु वर्ग की महिला है। ये जानने के बाद कि उसका पति तीस साल से अधिक जीवित रहने वाला है, महिला अपने खालीपन को भौतिक वस्तुओं से भरने की कोशिश करती है, यहाँ तक कि एक सुंदर लड़के को अपना अस्थायी प्रेमी बनाने के लिए किराए पर लेती है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह क्या करती है, उसे खुशी नहीं मिल रही है क्योंकि उसके पति के साथ शादी लंबे समय से प्रेमहीन चल रही है। ये महिला की उदासी को देखती है और उसे सकस जाने के लिए कहती है। वह वादा करती है कि वह वही है जहां उसे अपना सच्चा प्यार मिलेगा। वे कार्निवाल की ओर जाते हैं और एक पिंजरे के अंदर एक विशाल गोरिल्ला को नोटिस करते हैं। महिला ये समझ पाती है कि जानवर ने पहली नजर में उसके लिए सच्ची भावनाएं विकसित कर ली हैं। मार्टिन जल्दी से सकस के मालिक के पास जाती है और जानवर को तुरंत खरीद लेती है ताकि वो उसके साथ रहना शुरू कर सके जो वास्तव में उसकी परवाह करता है। उसी समय ऑरली को उन फूलों पर फोन नंबर मिलता है जो उसे उपहार में दिए गए थे। वो उस आदमी को कॉल करने का फैसला करती है ताकि वो उसे आमंत्रित कर सके। वे बिस्तर पर बैठते हैं, तभी वो अपनी कृत्रिम भुजा को हटा देती है और दोनों एक साथ लेट जाते हैं। वे दोनों एक दूसरे को वैसे ही स्वीकार करते हैं जैसे वे वास्तव में हैं। बाद में अंतिम प्रेरित की तलाश करते हुए ये सड़क पर अपने पिता से टकराती है और डरकर वहां से भाग जाती है। नदी पार करते ही दोनों पानी पर चलने में सक्षम हो जाते हैं लेकिन जब भगवान भी उनका पीछा करने की कोशिश करते हैं तो वह डूबने लगता है। इसके साथ ही वह तैरना नहीं जानते। आदमी को एक बार फिर चर्च में ले जाया जाता है और इस बार फादर भी उसे सुधारना नहीं चाहते। बहुत जल्द ई अपने अंतिम प्रेरित को खोजने में सक्षम हो जाती है, जो विली नाम का एक युवा लड़का है। उसके माता पिता अपने बच्चे के बीमार होने के बारे में पागल हैं, इसलिए वे उसे लगातार ऐसी दवाएं देते जिनकी उसे वास्तव में आवश्यकता नहीं होती है, जिसके कारण उसे अपना अग्न्याशय खोना पड़ा, जिसकी वजह से लड़के के पास जीने के लिए चौवन दिन से थोड़ा अधिक समय बचा है। मरने से पहले अपने बेटे को खुश करने के लिए माता पिता लड़के की किसी भी बात के लिए राजी हो जाते हैं, लेकिन ये सुनकर चौंक जाते हैं कि विली केवल शेष दिनों के लिए लड़की बनने की इच्छा रखता है। उन्होंने लड़के को स्कूल में उसकी पसंदीदा पोशाक पहनने की अनुमति दी, जिससे सभी बच्चे चौंक जाते हैं। लेकिन विली बहुत खुश है क्योंकि आखिरकार वो उस रूप में है जो वो वास्तव में है। ये लड़के को इस बात के लिए बधाई देती है और उसे बहुत जल्द एक चमत्कार दिखाने का वादा करती है। विली उस मछली को याद करना शुरू कर देता है जिसे उसने आज खाया था, और उस रात बाद में उसे किचन से किसी के गाने की आवाज आती है। विली देखता है कि वो मछली एक चमकदार आत्मा में पुनर्जीवित हो गई है और विली ईए को बताता है कि वो मरने से पहले मछली को समुद्र में वापस करना चाहता है। प्रेरितों ने भी लड़के की इच्छा सुनी और सबने मिलकर उसकी मदद करने का फैसला किया। सोमवार को विली ने अपने माता पिता के सभी सामानों को बेच दिया ताकि उनके पास यात्रा करने के लिए पैसे हो सकें, और मंगलवार को फ्रांकोइस ऑरली को बताता है कि वो अब दूसरों की हत्या नहीं करना चाहता। बुधवार को मार्टिन के पति को पता चलता है कि उसकी पत्नी गोरिल्ला के साथ सो रही है। वो उन्हें बाहर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन उल्टा गोरिल्ला उसके पति को उसके घर से भगा देता है। गुरुवार को मार्क और उसकी प्रेमिका पहली बार प्यार करने का फैसला करते हैं और इधर देवी अपने पति से छुटकारा पाने के बाद पूरे घर की सफाई शुरू कर देती है। शुक्रवार को ई ए ने अपना सारा समय अपने नए दोस्त के साथ बिताने का फैसला किया और शनिवार को जीन आर्कटिक की ओर पक्षियों का पीछा करना जारी रखता है, जहां उसे आखिरकार अपने जीवन का उद्देश्य मिल जाता है। उसी समय भगवान को भी पुलिस द्वारा घुसपैठ करने के लिए ले जाया गया क्योंकि उनके पास उचित पासपोर्ट नहीं था। अंत में रविवार को सभी प्रेरित समुद्र की तरफ आते हैं क्योंकि हजारों लोग समुद्र तट पर इकट्ठा होते हैं ताकि वे अपने अंतिम क्षण इस खूबसूरत जगह के पास बिता सकें। विली मछली की आत्मा को समुद्र में लौटा देता है। काउंटडाउन शुरू होते ही सभी लोग युवा लड़के के पास लेट गए, लेकिन आकाश में एक हवाई जहाज जिसमें भगवान को ले जाया जा रहा है लोगों की ओर गिरने लगा। हर कोई खौफ में चिल्लाता है क्योंकि उन्हें लगता है कि भविष्यवाणियों के बावजूद वे जल्द मर जाएंगे। इधर भगवान भी अपनी मौत के डर में है और इस पीड़ा में रोते हैं। इस बीच ईए की मां अपने पति के कमरे की सफाई शुरू कर देती है और वह अपने वैक्यूम को चालू करने के लिए कंप्यूटर को अनप्लग कर देती है। वह पूरी तरह से अनजान है कि उन्होंने कंप्यूटर बंद कर दिया है। जब वह कंप्यूटर को वापस प्लग ऑन करती है तो स्क्रीन उसे सब कुछ फिर से रीसेट करने की अनुमति देती है। देवी कंप्यूटर का उपयोग करना शुरू कर देती है और इसके पहले के कार्यों को पूरी तरह से बदल देती है। वो चमत्कारिक रूप से हवाई जहाज को ठीक करती है, जिससे प्लेन वापस से उड़ने लगता है और अब उनकी जान को कोई खतरा नहीं है। इसलिए भगवान पुलिस अधिकारियों के साथ जश्न मनाते हैं। कंप्यूटर के रिबूट से मृत्यु की सभी तिथियां मिट जाती हैं, जिसका अर्थ है कि सभी लोग अब अमर हैं, क्योंकि उनकी नियति वापस उनके हाथों में आ गई है। देवी मानव संसार को बदलती रहती हैं, आकाश को सुंदर फूलों से भरती हैं और कई असंभव चीजों को हर किसी की आंखों के सामने होने देती हैं। सभी मानवीय कल्पनाएं अब एक वास्तविकता हैं, क्योंकि वो लोगों के जीवन में सुधार करना जारी रखती है। दूसरी तरफ भगवान को शारीरिक श्रम करने के लिए मजबूर किया जाता है, क्योंकि वो उस वॉशिंग मशीन को खोजने की कोशिश कर रहा है जिससे वो अपने घर पहुंच सके। और इसी के साथ मूवी खत्म हो जाती है। तो ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।